नमस्कार व्यूअर्स, POWER OF MARKETS के एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में मैं अभिषेक उपाध्याय आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज भारत के सबसे बड़े public sector lender State Bank of India के Q2 FY24 के रिजल्ट्स अनाउंस्ड हो गए हैं और नंबर्स पॉजिटिव लग रहे हैं। चाहे नेट प्रॉफिट की बात करें या अदर्स इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स की बात करें, नंबर अच्छे लग रहे हैं और इसका काफी पॉजिटिव असर जो है बैंक निफ्टी के ऊपर पड़ सकता है, खासकर निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज के ऊपर और ओवरऑल निफ्टी के ऊपर भी और stockmarket के ऊपर काफी पॉजिटिव असर पड़ेगा, सेंटीमेंट वाइज भी और ट्रेंड वाइज भी। आपको ध्यान होगा कि कल के वीडियो में और पिछले भी लगातार हम आपको बता रहे थे कि बैंक निफ्टी के अंदर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के रिजल्ट्स का काफी पॉजिटिव असर पड़ सकता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि ग्लोबल मार्केट भी फ्राइडे के दिन काफी पॉजिटिव ट्रेंड में बंद हुए, तो ओवरऑल अब ऐसा लग रहा है कि मार्केट ने मजबूती पकड़ ली है और दीपावली जो है मार्केट के लिए हरी ग्रीन हो सकती है। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के आज के रिजल्ट के एनालिसिस डिटेल में इस वीडियो में आगे करने वाले हैं। इसके अलावा सैटरडे वीडियो का हर एक POWER OF MARKETS के व्यूअर्स को इंतजार रहता है, क्योंकि इस दिन हम आपसे इंपॉर्टेंट ग्लोबल फैक्टर्स का डिटेल एनालिसिस करते हैं, वो पिक्चर बताते हैं जिससे पूरे वीक में आप ट्रेंड का जो है एनालिसिस और प्रेडिक्शन कर सकते हैं। चाहे डॉलर इंडेक्स की बात करें, यूएसडी आईएनआर की बात करें, यूएस के 10 ईयर बॉन्ड यील्ड की बात है, इनके इंपॉर्टेंट ट्रेंड और सपोर्ट असिस्टेंस की चर्चा वीडियो में आगे करने वाले हैं। इसके अलावा पूरे अगले वीक में कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट ग्लोबल इकोनॉमिकल फैक्टर्स हैं जो मार्केट को प्रभावित कर सकते हैं, जिनका अपडेट और एनालिसिस आपको पता होना चाहिए। तो POWER OF MARKETS की टीम पूरे वीक का इंपॉर्टेंट इकोनॉमिकल डेटा, अपडेट और इवेंट्स आपके सामने रखने वाले हैं। ये सारी चीजें POWER OF MARKETS के आज के वीडियो में होने वाली है। और अगर अभी तक आपको POWER OF MARKETS ने जो भी काम अपने यूट्यूब चैनल में किया अगर आपको पसंद आ रहा हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इससे POWER OF MARKETS की पूरी टीम को मोटिवेशन मिलता है और हमें आगे अच्छा कार्य करने के लिए जो है एक पॉजिटिविटी आती है। इसके अलावा हमारे वीडियोस को आप दोस्तों लाइक शेयर कमेंट्स जरूर करिए। बहुत सारे व्यूअर्स हमारे वीडियोस को लगातार जो है देख रहे हैं पर आप लाइक नहीं करते, एक लाइक करिए दोस्तों, कमेंट्स भी करिए। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कहीं पे भी अगर आपको कोई कंफ्यूजन है या किसी भी तरीके का अगर आपके मन में कोई भी डाउट आ रहा है तो आप हमसे कमेंट के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से अपनी क्वेरीज का निदान कर सकते हैं। और किसी भी तरीके की अगर आपके POWER OF MARKETS के साथ में कोई आप बिजनेस एसोसिएशन टाई अप या किसी भी तरीके का आगे आप अगर शेयरिंग करना चाहते हैं, चाहे कंटेंट शेयरिंग की बात करें, नॉलेज शेयरिंग की बात, तो POWER OF MARKETS से कमेंट या ईमेल के माध्यम से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। जल्दी दोस्तों POWER OF MARKETS अपनी एक वेबसाइट भी लॉन्च करने वाला है। उस वेबसाइट के अंदर काफी कुछ आपको फाइनेंशियल मार्केट से संबंधित जो है जानकारी, अपडेट और एनालिसिस आपको मिलेगा। इसके अलावा और भी बहुत सारे पॉजिटिव इनिशिएटिव्स हम अपनी वेबसाइट पर लेके आने वाले हैं, तो जब वो लॉन्च होगी तो हम अपने यूट्यूब चैनल पर भी उसको लॉन्च करेंगे, साथ ही साथ आपको जो है अपडेट भी करेंगे। और दोस्तों टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा, क्योंकि उसमें हम आपको प्री मार्केट, पोस्ट मार्केट और रात में भी जो है जब यूएस मार्केट बंद होते हैं तो उनके इंपॉर्टेंट अपडेट लगातार देते हैं। चलिए अब आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जो है यूएसडी आईएनआर से कर रहे हैं दोस्तों।
यूएसडी आईएनआर के अगर हम टेक्निकल ट्रेंड की बात करें तो इस पूरे वीक में जो हफ्ता निकला इसमें ट्रेंड साइडवेज रहा है, तो ये मार्केट के लिए एक पॉजिटिव है कि इसमें वृद्धि देखने को नहीं मिली है। इसका इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस जो आपको पता होना चाहिए वो 83.5 का है। अगर यूएसडी आईएनआर 83.5 के लेवल को क्रॉस कर ले जाता है तो आपको ध्यान रखना है, फिर निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर उसका नेगेटिव असर पड़ सकता है, तो ये लेवल आपके रडार पर होना चाहिए। सपोर्ट की बात करें तो 82.75 काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और अभी 83.14 के आसपास चल रहा है। दोस्तों यूएसडी आईएनआर आपको ये बताता है कि भारत की करेंसी की डॉलर के विथ रिस्पेक्ट में क्या पोजीशन है, उसमें एप्रिसिएशन हो रहा है या डेप्रिसिएशन हो रहा है, और करेंसी का भारत की पूरी इकोनॉमी के ऊपर फिर stockmarket के ऊपर काफी गहरा असर पड़ता है, इसलिए आपको ये पता होना चाहिए। तो ओवरऑल अभी करेंसी से कोई मेजर जो है नेगेटिविटी निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए अगले वीक में नहीं है। अब बात करते हैं डॉलर इंडेक्स की। डॉलर इंडेक्स से काफी positive signal Nifty bank Nifty के लिए, यही हम आपसे कहते हैं कि ये फैक्टर्स आपको पता होना चाहिए, कम से कम वीकली बेसिस पे आपको इसका एनालिसिस करना चाहिए। अभी ये 104.85 पे बंद हुए हैं, जो कि गिरावट के साथ बंद हुए हैं, जो कि निफ्टी बैंक निफ्टी में जो मजबूती है उसका एक प्रमुख कारण है कि डॉलर इंडेक्स में गिरावट देखने को मिली है। इसका इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस 107.20 का है और 104.35 पे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। आपको एक चीज ध्यान रखना है कि अगर डॉलर इंडेक्स इसी तरीके से लगातार वीक होते तो निफ्टी बैंक निफ्टी में जो रैली है ये फर्दर मजबूत हो सकती है और आगे आपको निफ्टी बैंक निफ्टी में बुलिश ट्रेंड देखने को और मिल सकता है। यूएस के 10 ईयर बॉन्ड यील्ड की बात करें जो कि काफी समय से चर्चा में है, तो इसमें भी गिरावट देखने को मिली है। इसके अगर टेक्निकल लेवल्स की बात करें तो 4.57 के आसपास अभी ये चल रहा है। सपोर्ट इसको जो है कहीं ना कहीं 4.35 के आसपास मिलेगा और रेसिस्टेंस 5 के आसपास मिलेगा। जो बॉन्ड यील्ड थोड़ा सॉफ्ट हुई उससे पूरे ग्लोबल मार्केट में, खासकर यूएस के मार्केट में हमने रिकवरी देखी और उसका positive impact Nifty bank Nifty में भारतीय मार्केट में देखने को मिला। तो ओवरऑल पिछले वीक का जो ट्रेंड है वो ये बताता है कि आगे के वीक में जो है निफ्टी बैंक निफ्टी में मजबूती रह सकती है। इंडियन 10 ईयर बॉन्ड यील्ड की बात करें तो वहां पर साइडवेज ट्रेंड कंटिन्यू है, जो कि अच्छा है मार्केट के लिए। ओवरऑल 7.31 के आसपास चल रहा है, 7.5 का रेसिस्टेंस और 7.05 का काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अब दोस्तों ओवरऑल ग्लोबल फैक्टर्स का अगर हम समराइज करें तो जितने भी फैक्टर हैं इनसे ऐसा लग रहा है कि भारतीय मार्केट के लिए पॉजिटिव संकेत है। तो आपको अब ये ध्यान रखना है कि अगले वीक में आपको एक बुलिश व्यू के साथ में मार्केट के अंदर उतरना है, आपको किसी भी तरीके के बेरिश व्यू के साथ मार्केट में नहीं उतरना है। जहां तक लेवल्स की बात है तो लेवल जो है निफ्टी स्पॉट में आपको एक चीज ध्यान रखना है कि जब तक अब ये 18,975 के ऊपर मेंटेन है, किसी भी तरीके की मेजर वीकनेस आने की पॉसिबिलिटी नहीं है। 18,975 के बाद 18,900 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। रेसिस्टेंसेस की अगर हम बात करें तो ऊपर आपको ध्यान रखना है 19,350 और 19,500 के काफी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। 19,500 के ऊपर निफ्टी हो सकता है कि 21,000 की तरफ मूव कर सकती है। बैंक निफ्टी स्पॉट की बात करें, इसका टेक्निकल सेटअप भी अच्छा लग रहा है। ओवरऑल आपको ध्यान रखना है कि 43,600 और उसके बाद में 43,900 के इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस है। 44,000 के ऊपर अगर ये क्लोजिंग दे देती है तो फिर ये 45,000 की तरफ मूव कर जाएगी। नीचे की अगर हम इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो 42,800 42,600 के काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। अगर ये 42,600 के नीचे क्लोजिंग दे देती है तो फिर आपको जो है फर्दर ओवरऑल जो ग्लोबल फैक्टर्स हैं, जो टेक्निकल सेटअप है, ऐसा लग रहा है कि अगले व्यू में जो है मार्केट बुलिश रह सकता है। मार्केट के अंदर जो बेरिशनेस थी शॉर्ट टर्म की वो खत्म हो गई, अर्थात अब लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म और इंटरडे तीनों के ट्रेंड पॉजिटिव लग रहे हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों की जो वीकली इकोनॉमिकल जो डेटा निकल के आया उसमें कौन से ऐसे डेटा हैं जो आपके रडार पर होना चाहिए, कौन कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट डेटा है जो आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं सोमवार से। तो दोस्तों सोमवार के दिन में मार्केट के अंदर कोई भी इंपॉर्टेंट ऐसा इकोनॉमिकल डेटा नहीं है जो कि मार्केट को प्रभावित करेगा। अब बात कर रहे हैं दोस्तों कि मंगलवार को, तो अगर मंगलवार की हम बात करें तो चाइना के अंदर जो है ट्रेड बैलेंस का नंबर आना है और ट्रेड बैलेंस का नंबर आपको एक चीज ध्यान रखना है कि चाइना के अंदर जो ट्रेड बैलेंस आता है वो पूरा ओवरऑल ग्लोबल करेंसी में, क्योंकि चाइना कई जो ट्रेड है लोकल करेंसीज में यूएन में भी करता है, कई डिफरेंट करेंसीज में भी करता है, तो इसलिए वहां का जो ट्रेड बैलेंस है वो एक ट्रेड बैलेंस आता है with respect to all currency और एक यूएस डॉलर डिनोमिनेटेड, क्योंकि यूएस के साथ में चाइना का बहुत बड़ा ट्रेड होता है, ये आपको जान के आश्चर्य होगा पर ये फैक्ट बात है। तो दोनों ही ट्रेड बैलेंस के नंबर को अगर आप देखोगे जो मंगलवार को निकल के आने मॉर्निंग में, ऐसा लग रहा है कि चाइना की इकोनॉमी के लिए दोनों ट्रेड बैलेंस के नंबर पॉजिटिव आ सकते हैं, डेटा पॉजिटिव लग रहा है, तो ये भी बाजार को और मजबूती देगा। बुधवार की अगर हम बात करें तो बुधवार को अमेरिका के जो फेड है मिस्टर पॉवेल है, उनकी जो है एक स्पीच होने वाली काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें फर्दर आपको सिग्नल्स मिल सकते हैं कि अगले जो महीने में या नेक्स्ट मंथ में किस तरीके से उनका ओवरऑल जो है इन्फ्लेशन और अदर फैक्टर्स रह सकते हैं, तो भी काफी इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल अगर हम गुरुवार की बात करें तो गुरुवार को दोस्तों चाइना के इन्फ्लेशन के नंबर, सीपीआई के नंबर निकल के आने जो कि मार्केट को प्रभावित कर सकते हैं। ये नंबर के ऊपर भी बाजार की नजर है। ओवरऑल अभी चाइना के अंदर इन्फ्लेशन कंट्रोल्ड है, फ्लैट नंबर आने की पॉसिबिलिटी है। और शुक्रवार की अगर हम बात करें तो शुक्रवार के अंदर अमेरिका के फेडरल बजट बैलेंस के नंबर आने वाले हैं, साथ ही साथ वहां के जो हाउस होल्ड कंज्यूमर है उनका सेंटीमेंट क्या है और साथ ही साथ इन्फ्लेशन की क्या एक्सपेक्टेशन रह सकती है उसके भी नंबर निकल के आने, काफी इंपॉर्टेंट नंबर है जो आपको पता होना चाहिए। तो ओवरऑल जो इकोनॉमिकल फैक्टर्स है जब निकल के आएंगे तो POWER OF MARKETS में आपको उसका अपडेट और एनालिसिस भी मिलेगा। अब बात करते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो Q2 FY24 के नंबर निकल के आए हैं, उन नंबर का पहले डिटेल में एनालिसिस आपके सामने रख रहे हैं। नंबर पॉजिटिव लग रहे हैं जैसा कि हमने आपको ऑलरेडी बताया। अब बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों प्रॉफिटेबिलिटी के कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट आपके सामने रख रहा हूं। पहली बात है कि जो नेट प्रॉफिट का नंबर निकल के आया वो 14,330 करोड़ के नंबर निकल के आए, जिसमें 8.03% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ हुई है। नेट प्रॉफिट मार्केट की जो फोरकास्टिंग थी, एस्टिमेशन थे ब्रोकरेजेस के, उसको बीट किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की अगर बात करें 19,417 करोड़ के नंबर निकल के आए हैं। बैंक का आरओए और आरई भी काफी स्ट्रेंथ लग रहा है। आरओए की बात करें तो 1.01% है और साथ ही साथ में अगर हम इसके क्रेडिट ग्रोथ की बात करें तो 12.39% की क्रेडिट ग्रोथ है, जो कि काफी हेल्दी क्रेडिट ग्रोथ लग रही है। ओवरऑल नंबर जो है काफी स्ट्रेंथन लग रहे हैं। अब डिटेल में अगर हम नंबर का एनालिसिस करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों बैंकों में मैंने आपको हमेशा बताया कि बैंकों का जो मेन बिजनेस होता है वो आपको जो है लेंडिंग करने का होता है, अर्थात बैंकों को एक इंटरेस्ट इनकम होती है, चाहे हाउस लोन की बात करें, ऑटो लोन, तो जो बैंकों की एस्टेट इंटरेस्ट इनकम होती है काफी इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल पैरामीटर्स होता है। तो SBI की अगर बात करें तो SBI को इस क्वार्टर में जो इंटरेस्ट से इनकम हुई है वो 1,01,379 करोड़ का नंबर है। अगर अपन इसको ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें कि जो same quarter last financial year में था तो वहां पे नंबर जो 79,860 करोड़ का था और प्रीवियस क्वार्टर से अगर बात करें जो Q1 निकल गया FY24 का, वहां 95,975 करोड़ का था। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो इंटरेस्ट इनकम है वो 26.95% से बढ़ी है। एक्सपेंडिचर की बात करें 61,879 करोड़ के एक्सपेंडिचर निकल के आई। नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो वहां पे भी 12.27% ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ हुई है। नंबर 39,500 करोड़ के निकल के आए हैं। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें अगर तो 14,330 करोड़ के नंबर निकल के आए हैं। पिछले क्वार्टर में 16,884 करोड़ के नंबर थे, पर अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो 13,265 करोड़ के नंबर थे, तो 8.03% के आसपास की इसके अंदर ग्रोथ देखने को मिली है। अगर अपन इसमें एनपीए की बात करें, क्योंकि एनपीए आप और हम जानते हैं कि काफी इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होता है जो एसेट क्वालिटी को बताता है, तो एनपीए की अगर हम बात करें तो 2.55% के नंबर निकल के आए हैं दोस्तों। इसमें काफी जबरदस्त इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। जीएनपीए की बात करें, ग्रॉस जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट होते हैं वो 2.55 है। पिछले क्वार्टर में यही नंबर 2.76 था, उसके पहले 3.52 था। तो अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आप देखोगे तो 100 बेसिस पॉइंट से ज्यादा का इंप्रूवमेंट जीएनपीए में देखने को मिला है। नेट एनपीए की बात करें तो 0.64 के नंबर निकल के आए हैं। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे पिछले साल अगर आप नंबर देखो सेम क्वार्टर में सेकंड क्वार्टर में तो 0.80 थे और लास्ट अगर क्वार्टर से आप कंपैरिजन करो 0.7, दोनों जगह पे सुधार देखने को मिला है। 16 बेसिस पॉइंट का जो है improvement year on year basis पे और 7 बेसिस पॉइंट का improvement quarter on quarter basis पे है। ओवरऑल अगर स्लिपेजेस रेशियो की बात करें 0.46 के पहले 0.94 था और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 0.33 था, तो ये भी काफी बेटर हो गया है। क्रेडिट कॉस्ट भी ठीक लग रही है। ओवरऑल दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नंबर्स की अगर हम बात करें तो चाहे हम इंटरेस्ट इनकम की बात करें, नेट प्रॉफिट की बात करें, मार्जिन्स की बात करें या एसेट क्वालिटी की बात करें, स्लिपेजेस की बात करें, ओवरऑल सारे पैरामीटर्स पे नंबर ठीक लग रहे हैं। ज्यादा बेटर नंबर अगर आप इसका ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है कंपैरिजन करेंगे वहां पे नंबर जबरदस्त लग रहे हैं। कुछ पैरामीटर्स पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे नंबर्स में थोड़ा वीकनेस भी देखने को मिल रही है, पर ओवरऑल जिस हिसाब से ब्रोकरेजेस की जो एस्टिमेशन थी और मार्केट की एक्सपेक्टेशन थी उसके हिसाब से लग रहा है कि नंबर जो है मार्केट को बीट किया है और इसका बैंक निफ्टी के ऊपर मंडे और आने वाले दिनों में पॉजिटिव असर हो सकता है। कई बार प्री पोजिशनिंग रहती है, तो चलिए SBI का टेक्निकल एनालिसिस देखते हैं। ओवरऑल इसका अगर आप चार्ट देखेंगे तो चार्ट का स्ट्रक्चर ऐसा लग रहा है कि ये अभी साइडवेज अपर ट्रेंड में चल रहा है। इसका ओवरऑल लॉन्ग टर्म का ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव है। आने वाले दिनों में हो सकता है कि आपको इसमें 600 और फिर 650 के जो है रेसिस्टेंस देखने को मिल सकते हैं। जहां तक सपोर्ट की इंपॉर्टेंट सपोर्ट की बात करें तो 450 से 500 के बीच में काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है लॉन्ग टर्म जोन का। ओवरऑल ऐसा लग रहा है कि ये सपोर्ट जो है मेंटेन रहेगा और आने वाले दिनों में SBI में यहां से 10 से 15% तक की ग्रोथ हो सकती है। जिस तरीके से नंबर्स निकल के आए हैं तो मार्केट इसको जो है थम्स अप दे सकता है। तो ओवरऑल ये जो आज हमने EIC framework में 360 डिग्री stockmarket analysis आपके सामने रखा है, जिसमें इकोनॉमीज का, इंडस्ट्री सेक्टर और फिर कंपनी में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का आज एनालिसिस आपके सामने रखा है। आशा करते हैं आपको पसंद आ रहा होगा। अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। कल फिर एक इंपॉर्टेंट वीडियो में आपसे मुलाकात।